आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही खास दिश जो है दाल मकनी दाल मकनी सभी की फेवरेट है आप इसे एक पार्टी में बनाए या फिल कोई भी छोटी मुटी कैस्टिंग में आप दाल मकनी को ट्राइ कर सकते हैं अगर आपको वही रेस्टोरेंट वाला तेक्स्टर चाहिए जो हता एकडम प्रीमी और यमी तो मेरी रेस्की को ट्राइ करना ना हो ए तो चाहिए डाल मकनी बनाने के लिए आदर चमद जीरा वन फोट टेबल स्पोन हिंग दो शोटी लाइची एक बड़ी लाइची एक यह नमग देशिटी गी कि पचाश ग्राइब। चाहच नमग पिया आदा कुरी की चगा आप अरिष्ट माटो भी उसकान जाटे नायचिट निया तरहिस दॉक सकते हैं तो चली स्काट करते हैं नाल में हैं सबसे पहले हम दाल को बॉइल करेंगे प्रेसर फोकल में हम दाल चड़ाएंगे इसमें हम एड़ करेंगे पानी पाने की कौनिशने में ज्यादा रखने है यह देखिए मैंने इतना पानी इसमेली है और डालेंगे नमक अब हमें दो विसल लगाने हाई फ्लेम पे और तीस से चालिस मिनट के लिए सिम करके दो विसल के बार हमें दाल को कुप करना है यह देखिए मैंने चालिस मिनट डाल को पकाया है जाल हमारी पूरी तरह कुप हो गई है मैं ऐसी गुली गुली डाल चाहिए आप हाथ लगा के देखेंगे बिल्कुल ऐसे गुली गुली डाल चाहिए अब हम तड़का तयार करेंगे अब हम दाल में तड़का लगाएंगे हमने कड़ाए है करेंगे प्लेम को लोग कर लेंगे लीटे साथिये में बटर टालेंगे अगर आप सिरफ बटर डालेंगे तो आपना बटर दिन जाएगा अब इसमें डालेंगे दीरा और हमारे साबूस मसाले और दीर अब फ्लेम को लोग कर लेंगे लोग उ्गो चिपग हैं आप 뜹ो की पहाएगा है अबाद का रालेंगे पूब को दो है ङलोगा ओशटोब कर दो साथ अजदे अजखर व्लाबगगा अब बैट करेंगे अब तर ख्रस्टून का पेस्ट एक मिनट हाई फ्लेम पेस्ट को भूनेंगे हल्की सी खुष्ट भूआ जाएगी अब एक सरेंगे टमाको पूरी तो चलाएगे अब में मसाले को बहुत अच्छी तरह भूनें आप मसाले जिसना अच्छा भूनेंगे उसना ही टेश्टी फेवर आएगा यह देखे मैंने भी खेम को हाई पे रखना है एक मिनट हाई खेम पे चलाएगे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे अब दाल में एक उबालाने देंगे अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और एड करेंगे क्रीम आप अपने अनुसार कम यह ज्यादा कर सकते हैं अब इसको मिक्स करेंगे और दस मिनट के लिए सिम करके इसको डब कर अब पकाना है यह देखिए दस मिनट तक मैंने दाल को सिम पे पकाया है और इसे बीद बीद में हलका हलका चला दिया है अब इसमें आड करेंगे दालचीनी पावडर आड कि फ्लेम को हाई करेंगे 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 दो मिनिट पकाने के बाद फ्रेम हम आफ करतेंगे दाल हमारी सर्फ करने के लिए रेडी है